Hello, good evening everyone. आज हम पढ़ने वाले हैं b.sc 1st year का भौतिक विज्ञान का आप लोगों का द्रव द्रव अवस्था चल रही थी, लिक्विड स्टेट चल रही थी, जिसके अंदर मैं आपको बता चुकी हूँ कि द्रवों के मध्य में कितने प्रकार के इंट्रैक्शंस होते हैं, मैंने आपको बता दिया है। फिर मैंने आपको ये भी बता दिया था कि द्रव जल की संरचना क्या होती है। आज देखो बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है आप लोगों का। जो पहला टॉपिक है आज का वो है द्रव क्रिस्टल, लिक्विड क्रिस्टल जिसे कहते हैं, क्या है। सेकेंड है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ लिक्विड क्रिस्टल, द्रव क्रिस्टल का वर्गीकरण हम पढ़ पढ़ रहे हैं ना। देखो बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है। इंटरेस्टिंग इसलिए है कि देखो आप लोग आज तक क्या पढ़ते आए हो, आप, आप लोग आज तक यही पढ़ते आए हो कि हमारे पास क्या होता है कि तीन प्रकार की अवस्थाएं होती हैं, ठोस, द्रव और गैस, है ना। लेकिन लेकिन एक एक और स्टेट होती है, है ना। कौन सी स्टेट होती है जिसको बोलते हैं हम Liquid Crystals बोलते हैं उसको, ठीक है ना। कहाँ पर आती है? देखो ये गैस है, गैस से लिक्विड और लिक्विड से सॉलिड, इस लिक्विड और सॉलिड के बीच में एक स्टेट आती है, है ना, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं लिक्विड स्टेट, लिक्विड क्रिस्टल, है ना। स्टेट को हम बोल देते हैं लिक्विड क्रिस्टल। देखो क्या रहता है हमारे पास, ये जो Liquid Crystals है, अब इनको लिक्विड और क्रिस्टल्स क्या बोल रहे हैं, क्यों बोल रहे हैं? देखो नाम से ही पता लग रहा है, द्रव क्रिस्टल। द्रव क्रिस्टल मतलब ऐसे कि जिनके पास द्रव है, मतलब लिक्विड के भी गुण है, है ना, और कुछ ऐसे कि जिसमें क्रिस्टल मतलब क्या, सॉलिड, मतलब जिसमें क्या है, सॉलिड के भी गुण उपस्थित हैं, है ना। तो जैसे कि हम बात करते हैं कि द्रवों के क्या क्या गुण होते हैं। एक तो द्रवों में पृष्ठ तनाव होता है, सरफेस टेंशन होता है। दूसरा द्रव की बहने की नेचर होती है, किसी भी शहद को या किसी भी लिक्विड का बहाओगे तो बहेगा, तो बहने की टेंडेंसी होती है। थर्ड ये कि उनमें श्यानता होती है, आप लोगों ने विस्कोसिटी नाम सुना होगा, तो विस्कोसिटी होती है। और एक और चीज़ होती है कि द्रव को अगर आप किसी भी पात्र में रख दो तो वो उसका शेप ले लेते हैं, है ना। तो ये कुछ कुछ कैरेक्टर्स होते हैं किसके अंदर, द्रव में, मतलब लिक्विड में, है ना, लिक्विड के अंदर ये गुण प्रेजेंट होते हैं। तो और दूसरा ठोस के कुछ कुछ गुण होते हैं, जैसे कि ठोस जो होते हैं वो मतलब कठोर होते हैं और ये सारी चीज़ें तो है ही। उसके अलावा क्या होता है कि वो विवर्तन दर्शाते हैं, डिफ्रैक्शन दर्शाते हैं, मतलब कोई भी किरण आएगी तो वो इस तरीके से वापस चली जाएगी, इस टाइप की चीज़ें, है ना। विवर्तन दर्शाते हैं, एक्सरे के विवर्तन दर्शाते हैं, या फिर जो हमारा जो लिक्विड रहता है, द्रव रहता है, वो क्या रहता है, आइसोटॉपिक रहता है। आइसोटॉपिक का मतलब ये है कि पूरे द्रव में एक जैसा ही दिखेगा, वो हर जगह से एक जैसा होगा, है ना। पानी को अगर आप एक ग्लास में लोगे तो पानी हर जगह एक जैसा है। तो मतलब क्या होता है, लिक्विड्स जो हमारे पास जो रहते हैं वो हमारे पास क्या होता है, आइसोटॉपिक होते हैं, आइसोटॉपिक होते हैं मतलब समदैशिक होते हैं, है ना। जबकि हमारा जो सॉलिड है वो ऐसे ज़रूरी नहीं है कि वो समदैशिक हो, हो सकता है वो कुछ कहीं दिशा से कुछ और टाइप से हो, किसी दिशा में कुछ और आकार लिए हो, तो विषमदैशिक होते हैं हमारे सॉलिड, है ना, और एक्सरे विवर्तन भी दर्शाते हैं। तो ऐसे कुछ द्रव ढूंढे गए, ऐसे कुछ द्रव ढूंढे गए। देखो जैसे कि ना कुछ भी नहीं है ज़्यादा, बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है डिफिकल्ट चीज़ से आपने कहाँ देखा। ऐसे क्या होता है कभी कभी कोई आपने लैब में एक्सपेरिमेंट किया है और लैब में एक्सपेरिमेंट करते टाइम अगर आप लोगों ने देखा हो तो टेस्ट ट्यूब में आ, है तो लिक्विड ही, लेकिन थोड़ी सी टर्बिडिटी आ जाती है, मतलब थोड़ा सा धुंधलापन या धुआं जैसा उसमें कुछ दिखता है, है ना, धुएं जैसी चीज़ें दिखती है ना, थोड़ी बहुत गंद गंदलापन दिखता है उसमें थोड़ा सा, है ना। तो वो जो चीज़ है ना उसको बोलते हैं हम Liquid Crystal. मतलब ये कि है तो वो द्रव ही, है तो वो द्रव ही, लेकिन उसमें कुछ कुछ ऐसी टर्बिडिटी है, मतलब गंदगी दिख, मतलब गंदगी भी नहीं कह सकते उसे, थोड़ा सा धुंधलापन है उसके अंदर कि वो एकदम जैसे द्रव का नेचर होता है वो एकदम क्लियरली आपको दिखेगा हर जगह एक जैसा, लेकिन वो ऐसे नहीं दिख रहे, उनमें थोड़ी बहुत टर्बिडिटी प्रेजेंट है, मतलब थोड़ा बहुत जैसे जैसे ना धुआं डाल दिया इस टाइप के, मतलब थोड़ा बहुत धुंधलापन है उनके अंदर, है ना। तो वो जो है ना वो हमारे पास कहलाते हैं हमारे Liquid Crystals, है ना। अब इनकी ना इनके इनको कब देखा गया, देखो कुछ ऐसे सॉलिड्स देखे गए, अभी हम कंपाउंड्स देखेंगे, कुछ ऐसे सॉलिड्स देखे गए, उनको क्या किया इन्होंने हीट किया। अब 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 जब आप अब आप ठोस को जब आप गला रहे हो ना, ठोस को गलाते टाइम क्या होना चाहिए, वो सीधा द्रव में परिवर्तित हो जाना चाहिए, है ना। लेकिन ऐसा हुआ नहीं। हुआ क्या कि बीच में वो एक ऐसी अवस्था में पहुंच गया जो कि कैसी थी, थोड़ी धुंधली धुंधली सी थी, समझे। मतलब द्रव तो पूरा एक जैसा आइसोटॉपिक होता है, है ना, सब जगह एक जैसा होता है, लेकिन ऐसी अवस्था नहीं मिली हमें, कुछ और अवस्था मिली, ठीक है, जिसमें थोड़ा बहुत क्या था, धुंधलापन भी था, है ना, थोड़ा बहुत धुंधलापन भी था, ऐसी अवस्था हमको मिल गई। जैसे जैसे हम एग्जांपल लेती हूँ मैं आपको, जैसे आ, कभी लैब में ना एच टू एस पास किया है तो एच टू एस पास करते हैं जब किसी टेस्ट ट्यूब में तो कैसे धुंधलापन आ जाता है, दैट वो उस चीज़ की बात चल रही है, है ना, वैसी वैसी दिखने वाली चीज़ की बात चल रही है, है ना। तो कुछ ठोसों को जब गर्म किया तो वैसी वैसी दिखने वाली कोई चीज़, टर्बिडिटी वाली चीज़ मिली, है ना। तो वो जो चीज़ थी उसको हमने बोला Liquid Crystal. फिर इस चीज़ को और गर्म किया गया, जब और गर्म किया तो वो प्योर लिक्विड में परिवर्तित हो गई, है ना। तो इसका अर्थ ये हुआ, इसका अर्थ ये हुआ कि ठोस और द्रव के मध्य में एक ऐसी अवस्था हमें मिली जिसके अंदर द्रव के तथा साथ साथ में ठोस के भी गुण उपस्थित है, है ना। तो उनके बारे में हमने बात की कि ये क्या होती है, कैसे हमको मिलती है। जैसे अभी मैंने गुण बोले थे, तो इनकी विशेषताएं क्या मिली हमें कि ये जो है Liquid Crystal है, इनमें बहने की क्षमता है, मतलब द्रव का गुण हो गया, इनमें श्यानता है, मतलब द्रव का गुण हो गया, इनमें विस्को इनमें विस्कोसिटी है, मतलब वही सरफेस टेंशन है, पृष्ठ तनाव है, मतलब द्रव का गुण हो गया। तो ये सारे तो इनमें द्रव के गुण उपस्थित है। साथ में ये क्या होती है, विषमदैशिक होती है, जबकि द्रव तो समदैशिक होते हैं हमारे पास, मैंने आपको अभी बताया कि सब जगह एक जैसे होते हैं, लेकिन ये विषमदैशिक होते हैं, मतलब ये कि इनमें अब ये अब ये गुण हमारे पास द्रव जैसा नहीं है, ये ठोस की तरह चला गया। उसके बाद क्या है, इनमें कुछ कुछ आ, मतलब विवर्तन दर्शाने के नेचर है इनके पास, तो ये भी हमारे पास एक्सरे विवर्तन जो होता है, विवर्तन जो रहता है, डिफ्रैक्शन जो रहता है वो ठोस दर्शाते हैं, तो ये ठोस के गुण हो गए। तो क्या हो गया कि दोनों के दोनों के गुण इसमें क्या होने लग गए, मिक्सअप होने लग गए, दोनों के गुण ये क्या होने लग गए, दर्शाने हमें लग गए। तो इस प्रकार की जो चीज़ें थी उनको बोला Liquid Crystals, है ना। इसके बाद देखो Liquid Crystals जो है इनको इनके स्ट्रक्चर के बेसिस पे तीन टाइप्स में डिवाइड किया है, वो अभी हम देखेंगे, है ना, इनकी डिटेल जो भी है। देखो सबसे पहला जो लेहमन नाम के एक साइंटिस्ट आए थे, उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये हमारे पास ठोस कोलेस्टेरिक बेंजोइड, देखो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सबसे पहले सबसे पहले लिक्विड क्रिस्टल की खोज किस में की गई थी, है ना, तो ध्यान रखिएगा कि इसकी खोज हमारे पास की गई थी ठोस कोलेस्टेरिक बेंजोइट नाम का एक तत्व है, उसमें इसकी खोज की गई थी। फिर ठोस कोलेस्टेरिक बेंजोइट को इन्होंने क्या किया, हीट किया, है ना। फॉर्मूला लिख रखा है C six H four C double O C O O C twenty seven H forty five. इनको जब हीट किया गया तो ये क्या बन गए, एक टर्बिड लिक्विड, अविल द्रव। अविल द्रव मतलब टर्बिडिटी समझते हो आप, क्या होता है लैब के अंदर experiment H two S pass करते हो तो कैसा धुंधलापन आता है ना, उसी चीज़ को हम टर्बिडिटी बोलते हैं। अब ध्यान रखना, मैं उस धुंधलेपन के लिए हर जगह वर्ड टर्बिडिटी यूज़ में लूँगी, है ना। तो टर्बिडिटी हमें मिलती है, टर्बिड लिक्विड मिला हमें, आविल द्रव मिला। फिर इस आविल द्रव को जब और गर्म किया तो ये शुद्ध द्रव में करीब परिवर्तित हो गया, है ना। तो ये जो आविल द्रव था या फिर ये जो टर्बिड लिक्विड था, है ना, ये जो टर्बिड लिक्विड था ये इसके अंदर कुछ गुण थे। देखो सबसे पहला तो मैंने लिख रखा है प्रॉपर्टीज लाइक क्रिस्टल, क्रिस्टल के समान गुण हमें कौन कौन से मिले। तो देखो ये डबल रिफ्लेक्टिंग है, मतलब द्वि अपवर्ती है, जो ठोस का गुण है। मतलब अब हम पढ़ रहे हैं कि भाई लिक्विड क्रिस्टल में कौन कौन से गुण ठोस के होते हैं और कौन कौन से हमारे पास द्रव के होते हैं। पहला हम पढ़ रहे हैं कि लिक्विड क्रिस्टल में जो हमारे पास रहता है उसके अंदर ठोस के गुण होते हैं कौन कौन से। एक तो ये कि ये द्वि अपवर्ती होते हैं, दूसरा ये अप्रत्यक्षित प्रकाशित प्रभाव, मतलब ये अनयूजुअल ऑप्टिकल इफेक्ट दर्शाते हैं, है ना। उसके बाद बात करते हैं कि ये ध्रुवीय प्रकाश में व्यतिकरण दर्शाते हैं, एनाइसोट्रॉपी दर्शाते हैं। ये चार तो पॉइंट हो गए इनके ठोस के समान गुण, है ना। लिक्विड क्रिस्टल, ये टर्बिड लिक्विड बोल लो, लिक्विड क्रिस्टल बोल लो, एक ही बात है, है ना। इनके अंदर क्या है, ध्रुवीय प्रकाश का व्यतिकरण दर्शाते हैं। और ये ये तो गुण हो गए ठोस के समान, लेकिन द्रव के समान कौन कौन से गुण है, तो पृष्ठ तनाव है इनमें, बहने की क्षमता है, ये शांतता होती है। और फोर्थ पॉइंट जो मैंने नहीं लिखा है, फोर्थ पॉइंट है कि अगर आप इसको किसी भी पात्र में डालोगे तो ये वैसा आकार ले लेंगे। तो चार पॉइंट इनके क्या है, द्रव जैसे होते हैं, है ना। तो और जबकि जबकि यहाँ पे मैंने लिख रखा है, देखो लड़की बनी हुई है उसके ऊपर कि शुद्ध द्रव जो है वो आइसोटॉपी दर्शाते हैं, मतलब समदैशिकता दर्शाते हैं। जबकि जबकि हमारे जो लिक्विड क्रिस्टल है वो हमारे पास क्या है, वो शुद्ध मतलब नहीं है, वो हमारे पास विषमदैशिकता दर्शा रहे हैं, है ना। तो ये हमारे पास हो गया। इसके बाद इसके लिक्विड क्रिस्टल के बहुत सारे नाम हैं, है ना। लिक्विड क्रिस्टल के बहुत सारे नाम हैं। पहला जो है वो टर्बिड लिक्विड है, आविल द्रव है। क्यों है? क्योंकि इसमें टर्बिडिटी मिलती है। दूसरा, इनमें हमको एनाइसोट्रॉपी मिलती है। आपको मैंने अभी बताया कि ठोस का गुण है इनके अंदर एनाइसोट्रॉपी का, विषमदैशिकता का, तो इनको हम विषमदैशिक द्रव भी बोलते हैं। तीसरा हम इनको बोलते हैं पैराक्रिस्टल्स। फोर्थ हम इनको बोलते हैं सह क्रिस्टल्स। फिफ्थ हम इनको बोलते हैं मेसोमॉर्फिक स्टेट। देखो मेन हेडिंग में भी मैंने लिख रखा है ऊपर मेसोमॉ मेसोमॉर्फिक स्टेट या मध्य आकृतिक अवस्था। मेसोमॉर्फिक या फिर मध्य आकृतिक अवस्था से मतलब है कि ये द्रव और ठोस दोनों की क्या है, इंटरमीडिएट है। देखो मैंने अब मेसोमॉर्फिक जो है वो एक वो एक ग्रीक वर्ड है, है ना, नीचे लिखा हुआ है देखो, ये मेसोमॉर्फिक जो है वो एक ग्रीक वर्ड है जिसका अर्थ होता है इंटरमीडिएट। चूंकि इसका अर्थ इंटरमीडिएट होता है, अतः अतः ये इसीलिए इसे मेसोमॉर्फिक बोला। क्यों? क्योंकि ये द्रव के द्रव के लिए तथा गैस के लिए, दोनों के लिए ये क्या है, एक प्रकार से इंटरमीडिएट का ही काम कर रहे हैं। ये जो नाम है मेसोमॉर्फिक स्टेट, ये किसने दिया था? फ्रिडल नाम के एक साइंटिस्ट ने, उन्होंने इसको क्या नाम दे दिया, मेसोमॉर्फिक स्टेट नाम दे दिया था, है ना। तो आप लोग समझ गए क्या होता है। अब देखो क्या रहता है हमारे पास कि आ, सबसे पहला जो हमारा था ये आ, दो पॉइंट्स दे रखे हैं। जब आपने ठोस को जब आपने देखो ध्यान रखिएगा, जब आपने ठोस को गर्म किया, जब आपने सॉलिड को गर्म किया तो आपको क्या मिला, लिक्विड क्रिस्टल मिला, है ना। और लिक्विड क्रिस्टल को और गर्म किया तो आपको क्या मिला, लिक्विड मिला, है ना। तो वो तापमान वो तापमान जिस पर कि जो आपका सॉलिड है, वो तापमान जिस पर कि आपका जो ठोस पदार्थ है वो द्रव क्रिस्टल में या फिर लिक्विड क्रिस्टल में परिवर्तित हो जाए, वो ताप, है ना, उस ताप को तो इन्होंने क्या बोल दिया है, ट्रांजिशन, संक्रमण, संक्रमण ताप, या फिर बोल देते हैं हम इसको ट्रांजिशन टेम्परेचर, है ना। वो तापक्रम जिस पर कि जिस पर कि हमारा जो ठोस है वो द्रव क्रिस्टल में परिवर्तित हो जाता है, है ना, उस ताप को तो बोल दिया है संक्रमण ताप, है ना। लेकिन वो ताप जिस पर कि जब हमने और गर्म किया लिक्विड क्रिस्टल को, जब आप और ज़्यादा गर्म करोगे तो जो हमारा लिक्विड क्रिस्टल है वो क्या हो जाएगा, द्रव में परिवर्तित हो जाएगा। तो वो तापक्रम जिस पर कि हमारा जो लिक्विड क्रिस्टल है वो क्या होने लग जाए, द्रव में परिवर्तित हो जाए, वो हमारे पास लिक्विड में परिवर्तित हो जाए, तो उस ताप को हम क्या बोल देते हैं, उस ताप को हम बोल देते हैं गलनांक बिंदु या फिर मेल्टिंग पॉइंट हम इसको बोल देते हैं, है ना। दूसरा एक और चीज़ ध्यान रखने की है कि जब आप ठोस को, जब आप लिक्विड को लिक्विड को आप क्या करोगे, ठंडा करोगे, ठंडा करोगे तो ये किस में परिवर्तित हो जाएगा, लिक्विड क्रिस्टल में। जब लिक्विड क्रिस्टल को और ठंडा करोगे तो ये हमारे पास सॉलिड में परिवर्तित हो जाएगा। तो दो ताप हमको मिले, एक तो संक्रमण ताप, दूसरा आपको मिल गया गलनांक ताप, है ना। इसके बाद हम बात करते हैं कि आ, इसके बाद हम बात करते हैं एग्जाम्पल्स ऑफ लिक्विड क्रिस्टल। देखो मैंने बहुत सारे एग्जाम्पल लिखे हैं। पहला जो है पैरा एजॉक्सी एनाइजोल है, दूसरा है पैरा एनॉक्सी फेनिटॉल है, तीसरा है हमारे पास ethyl para azoxy benzoate, fourth है एथिल पैरा एजॉक्सी सिनेमेट, फिफ्थ है पोटेशियम ऑलिएट और सेवेंथ है ऑली अमोनियम ऑलिएट, है ना। ये कुछ एग्जांपल्स हैं। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए पहला सबसे पहला किस में मिला था, तो मैंने आपको अभी बताया था कि एक साइंटिस्ट आए थे ये लेहमन नाम के नाइनटीन एटीन एटी नाइन में, और सबसे पहला जो लिक्विड क्रिस्टल है वो कौन सा है, कोलेस्टेरिक बेंजोएट हमारे पास है, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं कि ये एग्जाम्पल्स हो गए। उसके बाद क्या है कि ये जो होते हैं Liquid Crystals, ये लंबी चैन वाले ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, लंबी चैन वाले कार्बनिक समूह ये होते हैं। उनके बाद इनका जो अंतः संक्रिय समूह है, एंड का जो एक्टिव जो पार्ट है वो होता है हमारे पास ओ आर और सी ओ ओ आर होता है, और बीच में हमारे पास क्या रहता है, कम सक्रिय समूह उपस्थित रहते हैं ना, जो होते हैं सी एन और सी डबल वन सी हमारे पास रहते हैं। उसके बाद हम बात करते हैं क्लासिफिकेशन ऑफ लिक्विड क्रिस्टल। देखो लिक्विड क्रिस्टल जो है वो उनकी शेप के बेसिस पे, उनके आकार के आधार पर, उनके शेप के लिए, उनके नेचर के बेसिस पे, उनके बिहेवियर के बेसिस पे, और कौन कौन से गुण वो द्रव के दर्शा रहे हैं, कौन कौन से वो ठोस के दर्शा रहे हैं, उसके बेसिस पे ये क्या होते हैं हमारे पास तीन टाइप के होते हैं, है ना। पहला तो है सोमैटिक, या फिर जिसको सोपी बोलते हैं। सोपी का मतलब समझते हो सोप से रिलेटेड, सोप मतलब साबुन, मतलब ऐसे जिनकी संरचना क्या होती है, साबुन जैसी होती है, है ना। अब साबुन जैसी कैसी होती है, तो देखो आपको याद हो घर पे अगर आपने साबुदाने में साबुन रखा हो, है ना, साबुन की बात नहीं चल रही है, लेकिन गीला साबुन अगर आप वहाँ पे रख दोगे तो गीले साबुन को जब आप हटाओगे तो नीचे की तरफ आप देखना थोड़ी सी गीली गीली सी, गंदा गंदा, मतलब गंदा तो नहीं कह सकते, गीली गीली सी, अगर आपने गीला साबुन रख दिया है तो आप साबुन को हटाओगे तो नीचे की तरफ साबुदानी में, बिना बिना छेद वाली होगी तो नीचे की तरफ साबुदानी में आपको थोड़ा सा गीला गीला सा सोप मिलेगा, गीला गीला सोप मिलेगा, है ना। वो क्या है, वो सोमैटिक सोमैटिक लिक्विड क्रिस्टल है। कैसे देखो कैसे कि उस उसमें ठोस के कण तो है ही, लेकिन साथ साथ में क्या है, साथ साथ में क्या है, द्रव भी है, वो एक द्रव भी है वो, है ना। तो ये हमारे पास सोमैटिक हो गया क्योंकि ये सोप जैसे दिखते हैं, इसीलिए इनको सोपी लिक्विड क्रिस्टल नाम दिया गया या फिर सोमैटिक नाम दिया। दूसरे हमारे पास होते हैं निमेटिक, ठीक है, और तीसरे हमारे पास होता है कोलेस्टेरिक, कोलेस्टेरिक होते हैं, है ना। तो इनके कैरेक्टर्स हम पढ़ेंगे कि इनमें क्या क्या गुण होते हैं और किन किन के आधार पे हमको इनको क्या नाम दिया, सूत्री। अब जैसे नोमैटिक है, नोमैटिक को हम हिंदी बोलते हैं सूत्रिल, सूत्री लिक्विड क्रिस्टल या द्रव क्रिस्टल। सूत्री का मतलब होता है सूत्र के फॉर्म में, मतलब ये कि ये लंबी लंबे धागों के रूप में, धागा मतलब सूत्र, लंबे लंबे धागों के रूप में उपस्थित होते हैं नोमैटिक, तो इसीलिए इनको नाम दिया गया नोमैटिक, है ना। वो साबुन के जैसे थे तो सोमैटिक ये। और और दूसरे जो हमारे पास है कोलेस्टेरिक जो होते हैं, कोलेस्टेरिक ऐसे होते हैं, ऐसे Liquid Crystals जिसमें जिसमें कुछ तो गुण सोमैटिक के आ गए और कुछ गुण नोमैटिक के आ गए। मतलब ये कि जो कि कॉम्बिनेशन है हमारे पास सोमैटिक का और साथ साथ में न्यूमेटिक का, दोनों का जो कॉम्बिनेशन है उन उन Liquid Crystals को हम क्या बोल देते हैं, कोलेस्टेरिक Liquid Crystals बोल देते हैं, है ना। हम इनके बारे में पढ़ेंगे क्या क्या इनके अंदर हो रहा है। देखो सबसे पहला जो है वो आप लोगों का है सोमैटिक लिक्विड क्रिस्टल, या फिर जिसको हम बोलते हैं सोपी द्रव क्रिस्टल हमने जिसको बोला है, है ना। अब देखो इनमें क्या हो रहा है, सोपी द्रव क्रिस्टल की बात कर रहे हैं तो देखो सबसे पहली बात तो ये कि सामान्यतः हमारा जो लिक्विड होता है, सामान्यतः जो हमारा लिक्विड होता है वो कैसे बहता है पता है आप लोगों को? नॉर्मली न्यूटन्स लॉ को फॉलो करते हुए बहता है, है ना। न्यूटन्स लॉ को फॉलो करते हुए बहता है, मतलब ऐसे जनरली जैसे बह रहा होता है न्यूटन्स लॉ को फॉलो करते हुए बहता है सामान्य द्रव की तरह। लेकिन जो सोमैटिक जो Liquid Crystals होते हैं इनका एक नेचर द्रव से अलग होता है। क्या कि ये जो बहते हैं ना ये द्रव की तरह नहीं बहते, द्रव अलग तरीके से बहते हैं, ये अलग तरीके से बहते हैं। तो इनका एक गुण द्रव से अलग है। कौन सा? क्योंकि ज़रूरी तो नहीं है ना सारे गुणों, कुछ कुछ गुण के कुछ द्रव के गुण हो गए, कुछ ठोस के गुण होंगे, तो इनमें कुछ द्रव के गुण अनुपस्थित भी होंगे। तो क्या होता है इनके अंदर कि ये सामान्य द्रव के समान नहीं बहते, है ना, और don't flow as a normal liquid. Second जो है ये सीमित गतिशीलता होती है इनकी, लिमिटेड मोबिलिटी होती है, बहुत ज़्यादा मूवमेंट नहीं करते, मतलब आसानी से नहीं बहते, है ना। आसानी से जैसे द्रव होता है वो आसानी से बह जाता है, या आसानी से नहीं बहते, है ना। तीसरी चीज़ ये कि परतें, इसमें परतें एक दूसरे के ऊपर बहती है। जैसे कि ध्यान रखिएगा, इसकी सबसे पहले एक परत रहती है, ठीक है, इसके ऊपर फिर दूसरी परत रहती है, फिर तीसरी परत, फिर चौथी परत, फिर पांचवी परत, इस तरीके से परतों के फॉर्म में ये बहता है, है ना। ये परतों के फॉर्म में बहते हैं, है ना। अब चूंकि ये परतों के फॉर्म में बहते हैं तो आप देख सकते हो ये इस प्रकार से एक सीढ़ी नुमा आकृति का क्या कर देते हैं, निर्माण कर देते हैं, है ना। तो यही बात चल रही है कि ये क्या रहते हैं कि एक दूसरे के ऊपर परतों के फॉर्म में बहते हैं, है ना। उसके बाद तो शा, शांता की, विस्कोसिटी की जो कॉन्सेप्ट होती है जो नॉर्मल लिक्विड्स पे काम करती है वो इन पर क्या है, काम नहीं करती है, है ना। उसके बाद ये बात करते हैं कि कांच की परत पर ये सोपनित संरचना बनाते हैं। When they spread over the clean glass surface they form a terraces and strata. This terraces show series of fine lines even in ordinary light और more in polarized light. देखो क्या रहता है, कांच की परत पर ये सोपिन संरचना बनाते हैं जो प्रकाश में दिखती है और ध्रुवीय प्रकाश में भी स्पष्ट दिखती है। मतलब कहने का मतलब ये है कि क्या किया मैंने, एक कांच की स्लाइड ली, उस पर इनको स्प्रेड कर दिया। जब स्प्रेड करूंगी तो ये इस तरह की सोपिनित संरचना बताते हैं। मैंने आपको पहले ही बता दिया सोपिनित मतलब इस टाइप की संरचना ये बनाते हैं, जो कि जनरली ऐसे भी दिख जाती है, और जब आप पोलराइज लाइट डालोगे तो आपको और भी ज़्यादा क्लीन फॉर्म में इस टाइप की संरचना आपको मिल जाएगी, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं कि एक्सरे डिफ्रैक्शन दर्शाते हैं, है ना। एक्सरे डिफ्रैक्शन में आपको पहले बता दिया तो एक सॉलिड का गुण है ये, है ना। तो यह ठोसों के समान एक्स किरण विवर्तन दर्शाते हैं। फिजिक्स वाले ज़्यादा अच्छे से आपको बता सकते हैं एक्स किरण विवर्तन क्या होता है, दर्शाते हैं, परंतु केवल एक ही दिशा में ये एक्स किरण विवर्तन दर्शाते हैं। उसके बाद ध्रुवीय परा ध्रुवीय प्रकाश में ये पंखे के समान संरचना दर्शाते हैं। उसके बाद ये इनकी जो फ्लो होता है ये हमेशा एक दिशीय होते हैं और चुंबकीय क्षेत्र से अप्रभावित रहते हैं। ध्यान रखिएगा कि ये चुंबकीय क्षेत्र से क्या रहता है, अप्रभावित रहते हैं, इंडिपेंडेंट हमारे पास ये चुंबकीय क्षेत्र से रहते हैं। इन पर चुंबकीय क्षेत्र मतलब मैग्नेटिक फील्ड लगाने का क्या है, कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है ना। तो ये क्या रहता है हमारे पास, एक दिशीय रहते हैं, चुंबकीय क्षेत्र से क्या रहते हैं, अप्रभावित हमारे पास हमको मिलते हैं। इसके बाद हम बात कर रहे हैं न्यूमेटिक लिक्विड क्रिस्टल या फिर जिसे हम बोलते हैं सूत्रित द्रव अवस्था। मैंने आपको पहले ही बता दिया इनका नाम न्यूमेटिक क्यों दिया है। नाम न्यूमेटिक इसलिए दिया है क्योंकि ये क्या रहते हैं, सूत्र के फॉर्म में होते हैं, मतलब ऐसे धागों के समान इस तरीके से रहते हैं, है ना। ये इस तरीके की ये ऐसे प्ले ऐसे ऐसे धागों के समान ऐसे रहते हैं ना, ऐसे लंबे लंबे धागों के समान रहते हैं, इसलिए इनको नाम क्या दिया है, न्यूमेटिक दिया है, है ना। तो हम बात कर रहे थे इनके बारे में कि इनका जो फ्लो होता है वो सामान्य द्रव के समान होता है, सामान्य द्रव के समान ये बहते हैं और तीव्र गति से इनका प्रवाह होता है। सामान्य प्रवाह सोपी से तीव्र, मतलब ये सोमैटिक वालों से जल्दी ज़्यादा स्पीड से ये चलते हैं। और उसके बाद बात की जाए इनकी तो शांता का जो कॉन्सेप्ट है वो इन पर लागू होता है, है ना, उस पर लागू नहीं होता था, इन पर जो शांता का कॉन्सेप्ट है वो क्या है, लागू होता है। उसके बाद बात करते हैं कि ये ध्रुवीय प्रकाश में धागेनुमा दिखते हैं। मैंने आपको पहले ही बता दिया कि ये धागेनुमा दिखाई देते हैं। फिर बात करते हैं कि एक अक्षीय होते हैं परंतु चुंबकीय क्षेत्र से, देखो हमारे पास सोमैटिक जो थे, जो हमने सोमैटिक पढ़े थे, देखना ये सोमैटिक के बारे में देखो ये एट्थ पॉइंट क्या लिख रखा है कि ये एक एक अक्षीय होते हैं, है ना। उसके बाद चुंबकीय क्षेत्र से क्या है, अप्रभावित रहते हैं। एक अक्षीय है और चुंबकीय क्षेत्र से क्या है, अप्रभावित है। जबकि न्यूमेटिक जो हमारे पास है वो एक अक्षीय है लेकिन ये चुंबकीय क्षेत्र से प्रभावित है, वो अप्रभावित थे चुंबकीय क्षेत्र से, ये चुंबकीय क्षेत्र से क्या होते हैं, प्रभावित होते हैं, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में शुद्ध द्रव समान का व्यवहार ये करने लग जाते हैं, है ना। मतलब ये कि देखो बेसिकली बेसिकली आपके जो मतलब है ना, आ, देखो आपके द्रव ठोस और इसमें अंतर क्या है, एक बार ये समझो आप, है ना, ठीक से, तब आपको ये लाइन समझ में आएगी। देखो क्या रहता है हमारे पास, जब हमने ठोस बना दिया, जब हमने ठोस बनाया तो ठोस में क्या रहता है, हमारे जितने भी मॉलिक्यूल्स हैं ना वो कैसे भी घूमते रहते हैं। कैसे भी घूमने का मतलब है कि अरेंज हो जाते हैं अपने मन में आए वहाँ, मतलब विषम दैशिक है, मैंने कहा विषम दैशिक है मतलब कैसी भी दशाओं में अरेंज हो सकते हैं, है ना। जबकि हमारा जो द्रव है वो क्या होता है, समदैशिक होता है, मतलब सब एक जैसे अच्छे से ओरिएंटेड है ऐसे, है ना, मतलब सब एक ही दिशा में है, समझ रहे हो, है ना। जबकि ये जो बीच वाले आते हैं ना, इसमें क्या होता है, कुछ तो अपनी मर्जी से है कहीं कहीं, तो कहीं कहीं पर एकदम अरेंजमेंट अच्छे से, समझ रहे हो इस चीज़ को। तो क्या किया जाता है कि जैसे ही जैसे ही इन पर मतलब लिक्विड क्रिस्टल पर, है ना, चुंबकीय क्षेत्र लगाया, है ना, तो इसके जो अणु है ना ये अपने आप को क्या करते हैं, चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में आ, क्या कर लेते हैं। चुंबक के बारे में सुना होगा, वैसे ही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में क्या करते हैं, खुद को ओरिएंट कर लेते हैं। और चुंबकीय क्षेत्र की दिशा में ओरिएंट कर लेंगे तो ये अच्छे से अरेंज हो जाएंगे, प्रॉपरली अरेंज हो जाएंगे, जो अव्यवस्थित थे वो भी, तो ये क्या करने लग जाएंगे, चुंबकीय क्षेत्र में द्रव के समान हमको व्यवहार ये दर्शाने लग जाएंगे, है ना। तो हम बात कर रहे हैं कि चुंबकीय क्षेत्र में शुद्ध द्रव के समान होते हैं तथा चुंबकीय क्षेत्र हटाने पर ये पुनः हमारे पास आविल द्रव मतलब लिक्विड क्रिस्टल या फिर टर्बिड लिक्विड के समान ये क्या करते हैं, में परिवर्तित हो जाते हैं, है ना। उसके बाद हम बात करते हैं कि जो हमारे पास कोलेस्टेरिक लिक्विड स्टेट जो रहता है ये क्या रहता है, मैंने आपको पहले बता दिया कि आपकी जो कोलेस्टेरिक लिक्विड स्टेट जो रहती है वो आपके पास क्या रहती है, वो आपके पास कैरेक्टर्स दर्शाती है। किसके समान कैरेक्टर दर्शाती है ये आपके पास, ये आपके पास सोमेटिक और नोमेटिक दोनों के मिलकर दोनों के मिलकर आपको कैरेक्टर्स दर्शाती है, है ना। तो आपको क्या करना है, जैसे कि ना ये क्या करते हैं, ध्रुवीय प्रकाश में तो ये आपको क्या क्या दे देते हैं, सोमेटिक जैसा व्यवहार दे देते हैं, लेकिन लेकिन साथ साथ में साथ साथ में ये क्या करते हैं, प्रकाशीय गुण भी दर्शाते हैं, ठीक है। तो इनके मतलब इनके अंदर परत संरचना होती है, मतलब जैसे कि आपने पढ़ा होगा, मैंने आपको पहले बताया था सोमेटिक में, सोमेटिक में क्या बताया था, ऐसे परतें बन रही थी, सीढ़ियाँ बन रही थी, है ना। परत संरचना तो ये दर्शाते हैं, लेकिन लेकिन परत संरचना दर्शाने के साथ साथ इनकी परतें जो होती है काफ़ी मोटी होती है, है ना। तो उन चीज़ों का भी इन पर फर्क पड़ता है, तो मतलब इनके कैरेक्टर थोड़े अलग ही होते हैं, है ना। अब देखो आपको मैंने अभी बताया था, दो टेम्परेचर बताए थे, है ना। आ, क्या बताया था, एक तो एक तो बताया था कि सॉलिड से जब आपको लिक्विड क्रिस्टल बन रहा है तो उसको बनने के लिए जो टेम्परेचर चाहिए वो कहलाया था आपके पास, क्या कहलाया था वो आपके पास संक्रमण तापमान कहलाया था, है ना। और उसके बाद जब आपने द्रव क्रिस्टल को गर्म किया तो लिक्विड बना, तो उसके लिए जो तापमान कहलाया वो क्या कहलाया, गलनांक बिंदु या मेल्टिंग पॉइंट कहलाया। तो आपकी बुक में कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं, ध्यान रखना। सोमेटिक के कुछ एग्जाम्पल हैं और नेमेटिक के कुछ एग्जाम्पल है और कोलेस्टेरिक के भी कुछ एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है ना। आपको तीनों के एग्जाम्पल्स याद रखने हैं, उनमें अलग अलग तत्वों के लिए क्या कर रखा है, अलग अलग संक्रमण तथा मेल्टिंग पॉइंट दे रखा है, आप उनको ध्यान रखिएगा, है ना। Thank you so much, I hope that आप लोगों को चीज़ें समझ में आई होगी।
Liquid crystals आपको समझ में आए होंगे क्या होता है इसके अंदर। फॉर मोर डिटेल आप लोग बुक पढ़ सकते हो, बुरी B R Puri Sharma Pathania, M S Pathania, A S Negi, S C Anand, Kundu N Jain, Suresh Amita, R C Khandelwal, R Amita, N J Vardia. For more detail आप लोग हमारे कॉलेज कैंपस में कांटेक्ट कर सकते हो, व्हाट्सअप नंबर दे रखा है, ईमेल एड्रेस है, या फिर आप कॉलेज कैंपस में आकर भी कांटेक्ट कर सकते हो। I hope that you like my videos and thank you so much.